थ्रिप चाहे आपके पत्तियों के ऊपर हो या फिर आपके फलों के ऊपर हो, दोनों बाजू में से आपका नुकसान ही नुकसान है, क्योंकि पत्तियों पर थ्रिप्स का अटैक होने से आपके पत्तियाँ टेढ़ी मेढ़ी होकर उसके फसल की ग्रोथ नहीं हो पाती है और फलों के ऊपर थ्रिप्स होने से फलों के ऊपर कुछ रेगाएँ बन के आपकी फलों की क्वालिटी तो बिगड़ी जाती है, ऊपर से फलों की साइज़ भी अच्छी तरीके से नहीं बढ़ पाती है। तो ऐसी सिचुएशन में थ्रिप्स को कंट्रोल कर पाना बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। तो ये कुछ बातें कम थी कि भाई पीले वाले थ्रिप्स हम तो कंट्रोल ही कर रहे करते थे, और अभी एक और प्रकार आप सभी को तो पता ही भाई काले वाले थ्रिप्स भी आते हैं। तो पीले वाले थ्रिप्स और काले वाले थ्रिप्स, इन दोनों को कंट्रोल कर पाना बहुत ही मुश्किल होता है हमारे फसलों में। ऐसे में मार्केट में बहुत सारी दवाइयाँ आती है जो कि थ्रिप्स के ऊपर आपके काम करती है, तो आपको ही समझ नहीं आता है कि भाई थ्रिप्स के ऊपर कौन सी वाली दवाइयाँ ज़्यादा परिणामकारक रहोगी। तो यही कंफ्यूजन दूर करने के लिए बनाया आज का ये वीडियो। तो मैं हूँ दिव्यराज और आप देख रहे हो निर्माता। चलिए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की। तो अभी हम जानते हैं कि थ्रिप्स का हमारे फसलों में अटैक हो चुका है, ये कैसे पहचाने, इसके कई तरीके हैं। यानी कि देखो भाई, थ्रिप्स का अटैक हो चुका है ये पहचान पाना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि वो थ्रिप्स बहुत बारीक बारीक आकार के होते हैं, उसको बहुत बारीकी से देखना पड़ता है, तब जाके आपके ध्यान में आता है कि भाई हमारे फसलों में थ्रिप्स का अटैक हुआ है। तो कुछ तरीके हम यहाँ पे आपको बताने वाले हैं। आप चाहो तो पेपर के ऊपर आप आपका जो आपका जो पत्तियाँ है उसको झटक कर देख सकते हैं कि भाई पेपर, वाइट पेपर पे आपको बहुत ही आसानी से दिख जाता है कि भाई इसके ऊपर थ्रिप्स का अटैक हो चुका है। अगर थ्रिप्स का अटैक हुआ हो चुका होता है तो आप यहाँ पर मोबाइल का भी इस्तेमाल पेपर के तौर पर कर सकते हो। मोबाइल के स्क्रीन के ऊपर भी आप पत्तियों को झटक कर आप देख सकते हो कि भाई आपके फसल में थ्रिप्स का अटैक हुआ है या फिर नहीं। या फिर आप येलो स्टिकी पैड जो आते हैं उसको भी आप लगा कर भी आप अपने फसलों में जान सकते हो कि भाई कौन कौन से कीटकों का अटैक हो चुका है, उसमें आपका थ्रिप्स का भी अटैक होता है तो वो दिख जाता है। और आपको एक फसल के ग्रोथ से भी एक अनुमान लगा सकते हो कि आपके फसल में थ्रिप्स का अटैक हो चुका है। तो ये अनुमान लगाने के लिए क्या करना पड़ता है कि आपकी जो पत्तियाँ होती है, जो शेंडा की तरफ पत्तियाँ होती है नई वाली, वो अगर आप आगे की तरफ यानी कि ऊपर की तरफ मुड़ी हुई दिखी गई आपको तो समझ लेना कि भाई ये थ्रिप्स का ही अटैक है। तो थ्रिप्स का अटैक होने पर आपकी पत्तियाँ ऊपर की तरफ मुड़ जाती है। तो ये ये सब सिम्टम देख के आपको आपको पता चलता है कि भाई आपके फसल में थ्रिप्स का अटैक हो चुका है या फिर नहीं। जब आपको कंफर्म हो जाए कि मेरे फसल में थ्रिप्स का अटैक हो चुका है तभी आपको आगे जाके ट्रीटमेंट करना है। ऐसा नहीं कि भाई थ्रिप्स का अटैक हुआ है या फिर नहीं हुआ यही कंफर्म नहीं है, सिर्फ लगे रहो, ऐसा नहीं करना है। थ्रिप्स का अटैक होने से आपका बहुत सारा नुकसान होता है। पहला नुकसान तो ये होता है कि आपकी फसल अच्छे से बढ़ नहीं पाती और उसकी वेजिटेटिव ग्रोथ ही अगर कंप्लीट नहीं हुई, पूरी नहीं हुई, तो आपको रिप्रोडक्टिव ग्रोथ में बहुत ही कमी दिखाई देगी। आपकी रिप्रोडक्टिव ग्रोथ ज़्यादातर आपको ज़्यादा उपज नहीं मिला के देंगी। तो वेजिटेटिव ग्रोथ होना बहुत ज़रूरी होता है, उसके लिए आपके फसल पर थ्रिप्स ना हो ये ऐसे आपको सावधानी बरतनी चाहिए। और उसके साथ जब आपके पत्तियों को जब थ्रिप्स काटता है, यानी कि वो रस चूसने लगता है, तब क्या होती है, आपकी पत्तियाँ मुड़ जाती। तो ऊपर की तरफ मुड़ने के कारण फोटोसिंथेसिस के ऊपर भी आपका इम्पैक्ट पड़ता है, जिससे फोटोसिंथेसिस कम होकर आपकी फसल कम उपज देती है। तो ये फोटोसिंथेसिस को भी आपकी रुकावट लाने का काम आपका थ्रिप्स करता है, जो कि आपकी फसल के लिए घातक बात है। इसके ऊपर आपका थ्रिप्स अगर आपके फलों के ऊपर अगर वो उसमें से अगर आप वो सकिंग करने लगा, वो नरस निकालने लगा, तो फलों के ऊपर एक जख्म हो जाता है, जो कि फल जैसे जैसे बड़ा होता जाता है वो जख्म आपको बहुत भद्दा दिखता है, जिससे आपकी जो क्वालिटी उसके ऊपर बहुत बुरा असर पड़ता है, जिससे आपको मार्केट में दाम कम मिलते हैं। तो शूट डेवलपमेंट के लिए तो आपको पता चल गया है कि भाई अगर आपके पत्तियों के ऊपर थ्रिप्स का अटैक होगा तो नई पत्तियां ही नहीं आएगी, तो शूट डेवलपमेंट के ऊपर भी आपका थ्रिप्स का बहुत बुरा असर पड़ जाता है। तो और एक बात है, आपकी पत्तियों के ऊपर, आपके फलों के ऊपर या फिर फूलों के ऊपर, फसल में जिन जिन भागों में कोमल भाग होता है उसके ऊपर अगर ये थ्रिप्स अगर जख्म कर देते तो वहाँ पे डिसीज़ इन्फेक्शन होने का भी एक खतरा मंडराता है। तो ऐसी सिचुएशन में हमें थ्रिप्स से कोई भी फ़ायदा नहीं होता है, थ्रिप्स चारों बाजू से हमारा नुकसान ही करते हैं। तो थ्रिप्स कब आता है ये कोई नहीं बता सकता, लेकिन एक कुछ तरीके जिससे आप पता कर सकते हो कि भाई थ्रिप्स आ चुका है या फिर नहीं आ चुका, नहीं आया है। तो आप एक देख सकते हो कि भाई जब आसमान में बादल निकलने लगते हैं तब आपके फसल के ऊपर थ्रिप्स होता है। ये कितने किन्होंने नोटिस किया है मेरे को comment में ज़रूर बताना। आसमान में जब बादल निकलते हैं तब क्या होता है, फसल में नाइट्रोजन बढ़ने के कारण कोमल पत्तियां ज़्यादा आती, पत्तियों का कोमलपन बढ़ जाता है, उसके कारण थ्रिप्स का अटैक ज़्यादा बढ़ जाता है, जिससे इसे हम विग्रस शूट ग्रोथ भी कह सकते हैं। तो जब आप नाइट्रोजन या फिर आसमान में बादल भी ना हो और आप फसल को हद से ज़्यादा नाइट्रोजन दे रहे हो और उसमें आपकी फसल की ग्रोथ बहुत तेज़ी से हो रही है और पत्तियाँ बहुत नाजुक बन रही है, तो ऐसी सिचुएशन में भी वहाँ पर थ्रिप्स का अटैक हो सकता है। हो चुका है ये नहीं बोल रहा हूँ, हो सकता है, क्योंकि जितनी ज़्यादा कोमल पत्तियाँ होगी उतना ज़्यादा थ्रिप्स का अटैक होता है। तो आपको ये दो तरीके मैं आपको बताता हूँ, वरना तीसरा तरीका तो आपको एक आंखों से ही चेक करना पड़ेगा। पत्तियों के ऊपर या फिर आपके फसल के ऊपर जो भी थ्रिप्स का अटैक हो चुका है उसे कंट्रोल करने के लिए बहुत सारे तरीके हैं, तो उन सभी तरीकों के बारे में अभी हम आपको बताने वाले। पहला तरीका ये है कि आप येलो ट्रैप लगा सकते हो, जिससे क्या होगा, थ्रिप्स का अटैक होते ही आपको पता चल जाएगा और थोड़ा बहुत, ज़्यादा कंट्रोल नहीं होता है इस पैड से, लेकिन स्टिकी पैड से, लेकिन आपका थोड़ा बहुत आपको एक अंदाज़ा भी लग सकता है और एक दो परसेंट आपका थ्रिप्स भी वहाँ से भी कंट्रोल हो सकता है। तो आप येलो ट्रैप भी आपके फसल में लगा सकते हो, जिससे आपको thrips control करने में बहुत आसानी होती है। आप दूसरा एक काम कर सकते हो कि आपकी पत्तियाँ ज़्यादा से ज़्यादा रब बना के रख सकते हो, यानी कि उसे मजबूत और खरबरित बना के अगर आप रखते हो तो उससे क्या होता है, थ्रिप्स का अटैक ज़्यादा नहीं होता है। वो ज़्यादा कोमल पत्तियों के ऊपर अटैक करता है, तो आप उसको कोमल पत्तियाँ नहीं रहेगी तो वो अटैक कहाँ से करेगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा पत्तियों को हार्ड यानी कि हार्ड यानी कि करबरित यानी कि रफनेस अगर आप बढ़ा देते हो तो आपका थ्रिप्स, आपके फसल के ऊपर थ्रिप्स का अटैक बहुत कम होता है। तो पत्तियों को रब कैसे करें इसके ऊपर तो वीडियो बन चुका है, आप चाहो तो मैं ऊपर आई बटन में उसकी लिंक दे दूंगा। और रही बात तीसरा जो तरीका है, आप ऑर्गेनिक कंट्रोल करना चाहते हो थ्रिप्स का, तो ऑर्गेनिक तरीके से अगर आप थ्रिप्स का कंट्रोल करना चाहते हो तो उसके लिए सबसे पहला पर्याय और अच्छा पर्याय है lady bird beetle. Lady bird beetle आपके थ्रिप्स के अंडे भी खाते हो, थ्रिप्स को भी खाने का काम करते हैं। तो thrips control करने के लिए लेडी बर्ड बीटल यानी कि फ्री ऑफ कॉस्ट वाला एक ऑर्गेनिक खेती में अब इस्तेमाल किया जाने वाला एक पेस्टिसाइड भी आप उसको कह सकते हैं। पेस्टिसाइड तो नहीं है लेकिन पेस्ट को मारने वाला पेस्टिसाइड यानी कि एक प्रकार से कीटों को नियंत्रित करता है। ये आपका आपके ज़मीन के अंदर जो थ्रिप्स का लाइफ साइकिल होता है उसको रोकने के लिए आप बेनिफिशियल निमेटोड्स का भी इस्तेमाल कर सकते हो। बेनिफिशियल निमेटोड्स, आप कहोगे कि भाई निमेटोड तो घातक होते हैं हमारे फसलों के लिए, ऐसी कोई बात नहीं, कुछ निमेटोड्स इंसेक्ट के ऊपर भी सर्वाइव करते हैं। तो उसके बेनिफिशियल निमेटोड्स के ऊपर अगर आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए तो इस वीडियो के लाइक पाँच हज़ार तक पहुँचा दो, हम उसके ऊपर भी वीडियो आपके लिए बना देंगे। और एक तरीका है एक ऑर्गेनिक कंट्रोल के लिए, आप जो वेंकटेश एग्रो का सुप्रीम नंबर वन आता है उसका भी इस्तेमाल छिड़काव के लिए करते हो तो ऑर्गेनिक तरीके से ही आपका thrips control हो जाएगा। और गोदावरी एग्रो का आप लंगर इस्तेमाल करते हो तो भी आपका थ्रिप्स बहुत आसानी से ऑर्गेनिक तरीके से ही कंट्रोल हो जाएगा। और इसके साथ ही आप कुछ ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है लेकिन थोड़ा बहुत मदद करता है, आप फिश ऑयल और नीम ऑयल का भी इस्तेमाल थ्रिप्स thrips control करने के लिए कर सकते हो। और यहाँ पे अगले तरीके बताने वाले हम chemical control के बारे में। आप केमिकल केमिकल से भी आप thrips control कर सकते हो। देखो भाई, ऑर्गेनिक कंट्रोल में एक आपको आप सुप्रीम नंबर वन और लंगर छोड़कर आप किसी और तरीके से अगर thrips control करने जाओगे तो वो इतने तेज़ी से नहीं करता है, लेकिन chemical control छिड़काव करते ही कंट्रोल हो जाता है। तो आपका अटैक हो चुका है तो आपको chemical control करना चाहिए। अगर अटैक नहीं हुआ है तो भाई प्रिवेंटिव में जो ऑर्गेनिक वाले जो तरीके बताए उसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो chemical control में सबसे अव्वल नंबर पर आता है आपका स्पिंटोर, जिसमें आता है स्पिनोसैड। आपका स्पिंटोर ट्रेसर के नाम से आता है, मार्केट में कई नाम से मार्केट में अवेलेबल है आपका स्पिंटोर। तो उसको आप 200 लीटर पानी में से 50 मिली छिड़काव के लिए आप स्पिंटोर का या फिर ट्रेसर का छिड़काव के लिए इस्तेमाल कर थ्रिप्स को बहुत ही अच्छी तरीके से आप कंट्रोल कर सकते हो। आप डेलीगेट का भी thrips control के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। डेलीगेट खासकर इलियो के लिए बना है, लेकिन वो उतना ही कारगर आपके थ्रिप्स के ऊपर भी होता है। तो डेलीगेट आप 200 लीटर पानी के लिए 100 एम एल डेलीगेट का छिड़काव के लिए इस्तेमाल कर सकते हो thrips control करने के लिए। आप इसके साथ ही आबासिन का भी इस्तेमाल छिड़का thrips control करने के लिए छिड़काव के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। आबासिन रेड माइट के लिए बना है, लेकिन रेड माइट के साथ साथ मतलब उतनी ही खूबी से वो थ्रिप्स को भी अच्छी तरीके से कंट्रोल करता है। जिन जिन किसानों को पता है आबासिन एबामेक्टिन बेंजोएट थ्रिप्स के ऊपर कैसे काम करता है, मेरे को comment में ज़रूर बताना। तो मतलब इससे क्या होता है मेरे को पता है, लेकिन बाकी जो किसान होती है कि भाई आबासिन तो रेड माइट के लिए थ्रिप्स के, के थ्रिप्स के लिए कैसे बोल रहा है ये बंदा, तो बाकी comment पढ़कर उन किसानों को भी पता चलेगा कि भाई आबासिन आपके थ्रिप्स के ऊपर भी आ, काम करता है। ये किसानों की एक अनुभव है, एक्सपीरियंस है। तो आबासिन आप 100 मिली आप 200 लीटर पानी में मिलाकर छिड़काव के लिए इस्तेमाल कर सकते हो thrips कंट्रोल के लिए। इसके साथ ही आप रिजेंट का भी इस्तेमाल कर सकते हो 200 लीटर पानी के लिए 200 मिली का। तो रिजेंट से भी आपका थ्रिप्स बहुत ही आसानी से कंट्रोल होता है, लेकिन वो थोड़ा स्लो एक्शन है, बहुत धीरे धीरे गति से वो काम करता है, लेकिन वो बहुत ही अच्छे से काम कर जाता है। इसके बाद अगर आपको कांटेक्ट में कुछ थ्रिपीसाइड चाहिए तो आप कराटे का भी इस्तेमाल कर सकते हो 200 लीटर पानी के लिए 200 मिली। आप पदान का भी इस्तेमाल कर सकते हो 200 लीटर पानी के लिए 200 मिली। आप देसी हंड्रेड जो आता है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हो 200 लीटर पानी के लिए 100 मिली। तो इन सब तरह केमिकल से भी आप थ्रिप्स को बहुत ही अच्छी तरीके से कंट्रोल कर सकते हो। और अभी खास बात बाकी है, तो खास बात बताने से पहले आपको हमारी ये जानकारी, हमारी मेहनत अगर आपको रास आती है यानी कि बहुत अच्छी लगती है तो भाई उतना ही अच्छे तरीके से लाइक का बटन भी दबा देना। और जिन्होंने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है भाई जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि इससे भी बढ़िया वाली वीडियो आगे भी आने वाली है। तो जिन्होंने हमारे चैनल को ज़्यादा पसंद किया और हमें सपोर्ट करना चाहते हो तो भाई सपोर्ट करने के लिए सिर्फ आपको एक ही करना है कि ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुप में या फिर फेसबुक के ऊपर हमारे इन वीडियो को शेयर करना है। तो अभी हम चलते हैं खास बात की तरफ। तो दोस्तों आज की खास बात में हम thrips कंट्रोल के बारे में ही आपको बताने वाले। thrips कंट्रोल करने के लिए सबसे अहम बात यह है कि भाई आप फसल की पत्तियों को पहले से ही रब बना के रखो, जिससे क्या होगा आपके डिसीज अटैक भी कम होगा और इंसेक्ट अटैक भी कम होगा और आपका ये फ़ायदा ही होता है। आप एक बार में ही ज़्यादा नाइट्रोजन देते हो, ज़्यादा फसल बढ़ने से क्या होता है, विगरस ग्रोथ होने से क्या होता है, आपकी पत्तियाँ कोमल बन जाती है और कोमल बनने से थ्रिप्स का या फिर डिसीज़ का अटैक भी ज़्यादा बहुत तेज़ी तेज़ गति से बढ़ने लगता है। तो पत्तियों को रब बना के रखना एक बहुत ही बढ़िया और सरल उपाय है सभी तरीके से। और रही बात आपकी पत्तियाँ रफ होने के बाद आप, आप प्रिवेंटिव में आप सस्ती वाली और अच्छी वाली दवाइयों का भी इस्तेमाल बारी बारी से करते रहेंगे तो थ्रिप्स का अटैक आपके फसल के ऊपर बढ़ेगा ही नहीं और आएगा नहीं। तो इसको हम कहते हैं कि prevention is better than cure. तो prevention is better than cure यानी कि क्या है, रोग आने के पहले या फिर इंसेक्ट आने से पहले ही उसका इलाज कर देना। तो ये वाला सिस्टम बहुत ही बढ़िया होता है। इससे क्या होता है, खर्चा कम हो जाता है। तो अगर आपको प्रिवेंटिव में आपको अगर कुछ और ख़ास यानी कि ज़्यादा लंबे समय तक कंट्रोल चाहिए तो मेरे हिसाब से वो जो ऑर्गेनिक कंट्रोल में मैंने जो दवाइयाँ बताई, एक वेंकटेश एग्रो का सुप्रीम नंबर वन और दूसरा लंगर जो आता है गोदावरी एग्रो का, ऐसे जो प्रोडक्ट होते हैं मार्केट में बहुत सारे प्रोडक्ट आते हैं इस तरीके से। तो मैं यहाँ पे कुछ कंट्रोल टीआरएम करके भी एक कुछ प्रोडक्ट आता है। तो ऐसे जो प्रोडक्ट आते हैं वो लंबे समय तक काम करते हैं केमिकल की तुलना में, यानी कि केमिकल आपका दस दिनों तक काम करता है तो ये ऑर्गेनिक वाली दवाई अब दस दस दिनों से आगे ही काम करती है और बहुत ही अच्छा रिजल्ट भी देती है।
तो बहुत सारे किसान तो थ्रिप्स के बारे में इन दवाइयों के ऊपर ही डिपेंड रहते हैं। तो आपके एरिया में आप थ्रिप्स में, थ्रिप्स के लिए ऑर्गेनिक वाली कौन सी दवाई इस्तेमाल करते हो तो मेरे को comment में ज़रूर बताना। और अगर आपको पत्तियाँ रब कैसे करना ये मालूम नहीं है तो वो जानने के लिए इस वाले वीडियो के ऊपर आप क्लिक करके वो वाली जानकारी पा सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान, जय किसान।